ये जो सामने आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है jade plant. Jade plant gardening में सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने वाले पौधों में से एक है। इसको सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने के पीछे एक रीज़न ये भी है कि इसके बारे में बहुत ही कंफ्यूजन है कि ये पौधा इंडोर है या आउटडोर। दोस्तों, जितना खूबसूरत ये पौधा देखने में लगता है, उतना ही ईजी इसको लगाना है और इसकी केयर बहुत ही कम है। तो कम से कम केयर में काफ़ी अच्छा पौधा कटिंग से भी ग्रो हो जाता है, नर्सरी से भी ले आके लगाया जा सकता है। बहुत ही ईजी है ग्रो करना। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएँगे कि पौधा इंडोर है या आउटडोर, इसे कहाँ पे रखनी है, कितनी मात्रा में इसे धूप चाहिए और कैसे इसे ग्रो करना है। ढेर सारी इसमें नई नई जो ये आप देख रहे हैं ग्रोथ, ये कैसे आएगी और इसका जो bonsai बनाते हैं, डेवलप करते हैं, वो कैसे डेवलप करेंगे तो आपका गमले में काफी खूबसूरत देखने को लगेगा ये। दोस्तों, सबसे पहले बात इसी विषय में कर लेते हैं जो इसका सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि ये पौधा इंडोर है या आउटडोर। देखिए, ये पौधा बिल्कुल भी इंडोर प्लांट नहीं है, इसे आउटडोर में रखेंगे तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है। कभी भी आप इसे देखेंगे, नर्सरी से लेते हैं तो नर्सरी वाले बता देते हैं कि इसे इंडोर रख सकते हैं, पर इंडोर रखने में इसे आपको हफ्ते में एक बार या दो बार इसे धूप में रखना जरूर पड़ता है, तभी जाके इस पौधे में ग्रोथ होती है। तो अगर किसी पौधे को आपको धूप में रखना पड़ रहा है तो वो इंडोर प्लांट नहीं हुआ। तो इसे आप रख सकते हो शेडेड एरिया में, जहाँ पे अच्छी रोशनी आती हो। कहने का मतलब है कि जो इसकी मिट्टी है वो अच्छे से ड्राई होनी चाहिए। अगर ड्राई नहीं होगी मिट्टी तो पौधे की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो आउटडोर प्लांट है, हाँ, डायरेक्ट जो सनलाइट है, जो दिन के दोपहर की धूप होती है, उससे इस पौधे को बचाना है। अगर आपका पौधा काफी पुराना है, तीन चार साल पुराना है, तो आप उसे पूरे दिन की धूप में रख सकते हो, पौधा सर्वाइव करेगा। थोड़ी सी उसकी पत्तियां गर्मियों में जब ज्यादा गर्मी पड़ती है थोड़ी सी पत्तियां सिकुड़ती हैं, पौधा थोड़ा सा लटका हुआ सा दिखाई देता है, पर सर्वाइव करता है। अगर आप इसे मॉर्निंग की सनलाइट या इवनिंग सनलाइट देते हो तो पौधा परफेक्ट रूप से ग्रोथ करता है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं देखने को मिलती है। मैंने अपने पौधे को ऐसी जगह पर रख रखा है जहां पर इसे सुबह की करीब दो घंटे की धूप और शाम की जाते समय जो धूप मिलती है वो मिल जाती है। ये देखिए, जो शेड नेट हमने लगा रखा है, तो शेड नेट के नीचे हम रखते हैं तो सुबह की धूप और शाम की धूप इस पौधे को अच्छे से मिलती है। बाकी दिन भर इसकी जो शेड नेट के नीचे रहता है तो अच्छी ब्राइट लाइट मिलती है और हवा चारों तरफ से पास होती है, तो मिट्टी काफी अच्छे से ड्राई होती है। अब बात दूसरी कर लेते हैं दोस्तों कि इस पौधे के लिए जो पॉट साइज होता है कितना बड़ा लेना चाहिए। तो आप अगर bonsai बनाने की कोशिश कर रहे हो, bonsai बना रहे हो, तो इस प्रकार से देखिए जैसे मैंने ले रखा है और इस पौधे को डेवलप किया हुआ, देखिए काफी अच्छे से ट्री शेप में पौधा जा रहा है। थोड़ी सी इसकी लेगिस जो ब्रांचेज हुई हैं इसकी हम प्रूनिंग कर देंगे तो ये काफी अच्छी शेप ले लेगा। हालांकि काफी अच्छी शेप में अभी भी ये पौधा है। तो अगर आप bonsai बनाना चाहते हो तो इस प्रकार से bonsai पॉट ले सकते हो। अगर bonsai नहीं बनाना चाहते हो, आप पौधे को काफी अच्छे से घना करना चाहते हो, बूसी बनाना चाहते हो, तो इसके लिए इस प्रकार का छह से आठ इंच का पॉट ले सकते हो जिसमें आप इस पौधे को लगा सकते हो। जिसमें हम अभी इस कटिंग को लगाएंगे, इसके लिए मिट्टी कैसे बनानी है, क्या-क्या चीजें हमें इसकी मिट्टी में मिलाना है, वो सारी चीजें हम वीडियो में आगे बात करेंगे।
अब आ जाते हैं दोस्तों तीसरी टॉपिक पे। तीसरा टॉपिक है इसमें जो कमियाँ आती हैं या वाटरिंग का जो समस्या होती है, तो मैं आपको दिखाऊं दोस्तों, देखिए ये पौधे में ना तो ओवर वाटरिंग चाहिए ना ही अंडर वाटरिंग। अगर इस प्रकार से पत्तियाँ पीली होकर ड्राई होकर नीचे गिर रही हैं तो आप समझ लीजिए आपके पौधे को वाटर की आवश्यकता है, अंडर वाटर की वजह से पत्तियाँ पीली पड़ के गिर रही हैं। लेकिन अगर एक आध पत्तियाँ में ऐसा है, जैसे मेरे पौधे में आप देख सकते हैं सिर्फ एक दो पत्तियाँ हैं जो पीली पड़ी हैं, तो इसमें कोई भी चिंता करने की बात नहीं है, पौधा ना तो अंडर वाटर है ना ओवर वाटर है। लेकिन ये सिंबल होता है, अगर ज्यादा से ज्यादा पत्तियां आपकी ड्राई होकर सिकुड़ के मुरझा के गिर रही हैं, पौधा पत्तियों को गिरा रहा है, तो समझ लीजिए अंडर वाटर है, पौधे को पानी की आवश्यकता है। और अगर हेल्दी पत्तियां, जो ये पत्तियां देखिए आप वाटर होल्ड किए हुए होती हैं, मैं दिखाऊं आपको, ये देखिए इस प्रकार से पत्तियां अगर गिरने लगी, आपको पॉट में पत्तियां दिखे, पौधा गिरा रहा है, तो आप समझ लीजिए पौधे में ओवर वाटरिंग की समस्या हो रही है, जिसे आपको रोकना है, पानी को देना कम करना पड़ेगा। तो अगर आप इस समय की बात करें जो मई जून की गर्मियां हैं, तो डेली आप एक बार इसमें वाटरिंग कीजिए, जिससे आपका पौधा हेल्दी बना रहेगा। और जब थोड़ी गर्मियां कम हो जाती हैं तो आप दो दिन में एक बार पानी इसमें दे सकते हैं मिट्टी को चेक करते हुए, जिससे आपका पौधा अच्छा बन घना बना रहेगा और उसमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसमें कंपोस्ट की। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि जो पौधा है इसको आप अच्छी शेप देने के लिए इसकी कटिंग करते रहेंगे तो इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी। मतलब जितनी आप इसमें प्रूनिंग करेंगे, हर महीने में एक बार इसकी अगर आप अच्छे से प्रूनिंग कर देते हैं तो पौधा का पौधे का शेप और जो उसका ग्रोथ है, जो इसमें नई पत्तियां आती हैं, ये काफ़ी अच्छे से निकल के आएंगी और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और उतना ही इस, इजी इसको कटिंग से ग्रो करना है। तो कटिंग से कैसे ग्रो करना है, और मैंने आपको पिछली वीडियो मेरी पड़ी हुई है, आप वो कटिंग से ग्रो करने की, उसको आप देख सकते हैं। इवन इसकी पत्तियों से भी आप इसके पौधे को तैयार कर सकते हैं, पर उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। लेकिन अगर आप इसकी कोई कटिंग ले लेते हैं, नॉर्मल सी कटिंग, और उसको नॉर्मल सॉइल में लगा के छोड़ दीजिए या फिर वाटर में डाल के छोड़ दीजिए, बहुत ही ईजिली इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। तो हम आपको इसकी प्रूनिंग कर लेते हैं और प्रूनिंग करने के बाद कटिंग भी लगा के दिखाएंगे। साथ में ये जो कटिंग हमने लगाई है इसे हम पहले ट्रांसप्लांट कर लेते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे इसके कंपोस्ट के बारे में, जिससे कि हमारा पौधा काफी अच्छे से घना हो। सिर्फ एक कंपोस्ट हमें देना है और उसी से हमारा पौधा पूरे टाइम चलता रहेगा। तो दोस्तों इसको शेप हमें अपने अनुसार देनी है, जैसा आपको पसंद हो पौधे का शेप, उस हिसाब से आप इसकी कटिंग और प्रूनिंग कर दीजिए। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसकी कर दी प्रूनिंग काफ़ी अच्छे से, और जितनी ज़्यादा आप प्रूनिंग करोगे उतनी ज़्यादा आपको कटिंग्स लगाने के लिए ब्रांचेज मिलेंगी, उतने ज़्यादा आपके पास ये पौधे मल्टीप्लाई होते रहेंगे। तो इस प्रकार से हमने इसकी कर दी प्रूनिंग अच्छे से। प्रूनिंग करने के बाद ये जो कटिंग्स हैं इन्हें हमें लगानी है। लगाने के लिए क्या करना है, देखिए जो नीचे के नोट्स हैं यहाँ से हमें पत्तियों को हटा लेना है।
नीचे से पत्तियों को आप साइड से हटा लीजिए। बस ये कटिंग लगाने के लिए रेडी हो गई है। तो दोस्तों इतनी सारी कटिंग्स हमें मिल गई हैं और कटिंग के लिए हमने जो मिक्सचर बनाना था, देखिए हम सिर्फ कोकोपीट और जो रेत है लाल बालू उसकी मिक्सचर उस मिक्स करके उसके मिक्स में ही हम इस कटिंग को लगा रहे हैं। आप चाहें तो इस कटिंग को सिर्फ कोकोपीट में या सिर्फ बालू में या मिट्टी में, इसी गमले की मिट्टी में जिसमें किसी पौधा लगा हुआ किसी में भी लगा सकते हो, बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। और इसको कुछ नहीं करना है आपको, बस इस प्रकार से इसमें प्रेस कर देना है। हमने थोड़ा चौड़े मुंह का बर्तन लिया, पॉट लिया है, जिससे कि इसमें ढेर सारी कटिंग्स हम लगा लें और जैसे ही रूट्स निकलेंगी हम इन्हें ट्रांसप्लांट कर देंगे। अब दोस्तों हमारी कटिंग लग के रेडी हो गई है। इसमें हम कर देंगे वाटरिंग और वाटरिंग करने के बाद इसको हमें रखना है ऐसी जगह पे जहां डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल ना आती हो पर अच्छी रोशनी हो, तो ऐसी जगह पे रखेंगे। 15 से 20 दिन में आपकी कटिंग सक्सेसफुली रिजल्ट दे देगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, हमने प्रूनिंग कर ली है अपने पौधे की। प्रूनिंग करने के बाद इसमें हमें कंपोस्ट क्या देनी होती है या फिर क्या कंपोस्ट हमें इस पौधे में देनी रहती है जिससे कि इस पौधे में अच्छी ग्रोथ हो। तो दोस्तों देखिए इसमें हमें लीव्स जो है इसकी ग्रोथ करनी है, तो हमें इस प्रकार से वर्मी कंपोस्ट ये सड़ी हुई गोबर की खाद इसमें हमें देना है डेढ़ महीने में, दो महीने में सिर्फ एक बार। और नाइट्रोजन युक्त रिच फर्टिलाइजर इसमें देंगे जिससे कि पौधे की ग्रोथ काफी अच्छी हो। आप काउडंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या किचन वेस्ट से बना हुआ कंपोस्ट या फिर चाय की पत्ती से बना हुआ कंपोस्ट दे सकते हैं। साथ में हमें महीने में एक बार इस प्रकार से देखिए लिक्विड कंपोस्ट, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट से बना हुआ लिक्विड कंपोस्ट हो या जो उपला होता है उपले से बना हुआ लिक्विड कंपोस्ट हो, उसे देना है। तो ये हमने उपले से बना के रेडी किया हुआ है जिसे हम आज इस पौधे में देंगे। देखिए हमने उपले को 24 घंटे पहले भिगा के छोड़ दिया था और अब हम इसे छान लेंगे। ये देखिए ये हमारी उपले का पानी है और इसमें हम हाफ आधा जो कंपोस्ट हमने रेडी किया हुआ और आधा उसमें हम पानी मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम अपने पौधे में महीने में एक बार इस प्रकार किसी भी प्रकार का कोई लिक्विड कंपोस्ट जो हम रेडी करते हैं वो दे देंगे। आपको अपने पौधे में बहुत ही अच्छा ग्रोथ और इसका रिजल्ट बहुत ही पॉजिटिव देखने को मिलेगा। अब इसमें दोस्तों लास्ट टर्म में हम बात कर लेते हैं, अगर कोई पेस्टिसाइड क्या अटैक होता है, क्या इसमें बीमारियां होती हैं, तो नॉर्मली jadeplant में बीमारियां बहुत कम देखने को मिलती हैं, कोई भी पेस्टिसाइड अटैक होता नहीं है। अगर आपके गार्डन में मिली बग हैं, मैं दिखाऊं जैसे मेरे गार्डन में है, ये देखिए इस प्रकार से अगर दिखाई दे तो बहुत ही कम है, पर स्टार्ट हो चुका है मिलीबग का अटैक। तो अगर स्टार्टिंग फ़ेज़ में आप इसको देख लेते हैं, पहचान लेते हैं, तो आप इस पर नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि मिलीबग हट जाते हैं। अगर ये ज़्यादा अटैक कर दिए हैं, इनकी मात्रा ज़्यादा हो गई है, तो आपको जहाँ पर इनकी मात्रा ज़्यादा है उसको कट करके पौधे से अलग कर देना है, ताकि ये फैले नहीं। अगर एक दो है तो आप इसमें नीम नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि ये आगे और ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। बस अब दोस्तों बात कर लेते हैं हमें इसको बना लगाने के लिए मिट्टी कैसी चाहिए। तो मैं आपको दिखा दूं, हम कटिंग लगाने जा रहे हैं। हमें एक भाग लेनी है मिट्टी, साथ में एक भाग लेनी है कंपोस्ट। इसमें एक भाग, आधी भाग में हमें कोकोपीट और आधी भाग लाल बालू, जिससे कि मिट्टी में जो ड्रेनेज सिस्टम है वो काफ़ी अच्छा बना रहे। और थोड़ी मात्रा में हम इसमें नीम खली मिला रहे हैं, जिससे कि किसी भी प्रकार का कोई फंगस हो तो वो मिट्टी में ना बन पाए। और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस प्रकार से देखिए हमने मिक्सचर रेडी कर लिया है। और पॉट मैंने आपको दिखाया था, जो इसका ड्रेनेज सिस्टम है, मैं दिखाऊं आपको, देखिए कितना बड़ा इसमें होल है ड्रेनेज सिस्टम के लिए। इसे हम किसी पत्थर की मदद से कवर कर देंगे और गार्डन से ही कुछ सूखी पत्तियों को हम नीचे एक लेयर के रूप में बिछा देंगे, जिससे कि मिट्टी जो है उस रास्ते, ड्रेनेज होल के रास्ते बाहर ना निकले। और फिर हम इस पॉट को मिट्टी से करेंगे फिल, आधा आधा फिल करने के बाद हम अपनी कटिंग को, जो कि हम काफ़ी टाइम पहले लगाए हुए थे, तो काफ़ी अच्छे से देखिए इस छोटे से पॉट में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ इस कटिंग ने कर लिया है। इवन यहाँ नीचे से इसकी रूट्स भी बाहर आने लग गई थी, तो हमने उसे अभी कट करके हटाया है। ये देखिए जो इसकी रूट बॉल है, देखिए कितनी अच्छे से ग्रो किया हुआ है। तो इस कटिंग को हम इसमें प्लेस करेंगे और दोबारा से मिट्टी से इसे भर देंगे गमले को। और भरने के बाद इसमें करनी है हमें वाटरिंग, और वाटरिंग करके स्टार्टिंग में हम इसे एक से दो दिन रखेंगे एकदम शेडेड प्लेस में, जहाँ डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती है। और फिर उसके बाद हमें रखना है इसे ऐसी जगह पे जहाँ दिन की इसे कम से कम दो घंटे की धूप मिलती रहे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर कोई सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।